जलंगाना में भार्ती जन्ता पार्टी की सरकार बंती है ओबी सी को यहां से वेशे ही भागना पड़ेगा आप इसे हैद्राबाद के लिजांग को भागने कर मश्चूर होना पड़ा था हम भखर करते हैं अपको इंदुस्तानी बोलते हुए मगर आप यह कह रहें कि ओवेसी को भगा देंगे यह बीजै सी की जहिनियत है यह योगी नहीं नरेंदर बोडी की जबान है आरे ओवेस्टी तो छोड़ो ओवेस्टी की आने वाली एक अधार नत्रेदी जिसी मुन परेंगी तुछ से दराएंगी तुछ से मुखावरा करेंगी यहां तेरे अल्ला मेरे भगवान आखिर कौन मारे का मैदान सियासी युद्ध या फिर धर्म युद्ध ये बड़ा सवाल आपको बता दे आज मुद्धे की बात में जो हमार साथ खास मेमान चुड़ों है कया है एकस? फोला सा मुझे टाइम डीजेगा प्लिटिकल पार्टी के जो नेता लोग है ये कभी बी चीजों को क्लियर नहीं करेंगे उल्जा के रखेंगे टेबल टेनिस का जैसे मैच होता है ना दो लोग टुक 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 और रेफरी का रोल यहां कॉंग्रेस कर रही है जिदर बॉल जा रही है उधर देख रही है लेकिन कौन जीता कौन हरा वो रेफरी डिसाइड नहीं कर पा रहा है यह बड़ा क्लियर है कि OEC साहब क्या कर रह का यह खिर है घरवाद में लड़ ब्हब यह दोता हुट का राजनेता या राजनेति पाली का पहली चाहत करतब यह होती है कि अपने पार्टी को ज्यादा से ज्यादा सीटेट दिलाएं यह कहीं लड़ेंगे नहीं यह वहीं लड़ेंगे जहां पे मुस्लिमों की संख्या बहुत ज्यादा होगी और बीजयोंपी को वोट जब काटना है तो यह दो चार कंडिडेट खड़े कर देंगे सायद पिहार यूपी में कुछ इनों ने किया था अब एक चीज और देखिए लक्षण देखिए सिम्टम देखिए अपने आप क्लियर हो जाएगा वैसी साहब बीजेपी के खिलाब तो बोल रहे हैं चलिए मैं मानता हूं योगी जी ने या किसी ने शुरू किया लेकिन कॉंग मैं कि से बारे में नहीं बोल रहे हैं ऑगरSorry में एक राजनीतिक होते हैं मतलब कहीं कहीं केटालिस्ट की तरह काम कर रहे हैं किसके इसारों पर कर रहे हैं बी-सी-डी-टीम है यह मैं नहीं बताऊंगा तरह ऐसा कौन सा नेता है जो यह चाहे कि मेरे जबकि इनकी धाग भी मुस्लिमों में बहुत अच्छी है पूरे बहुत फैमस है क्यों यह कंडिडेट नहीं खड़ा करते हैं क्यों यह एक्टी पॉलिटिक्स में भाग नहीं लेते हैं क्यों है रवाद को छोड़ करके कहीं और यह ऐसी चीज़े लखनव में जाके बोले न किसी ने रोका है आपको लगता है बीजेपी और वेसी का फ्रेंडली नहीं यह प्लांड बहुत यह उद्देश दोनों का है देखिए मुझे यह लगता है कि बीजेपी को जीताना ही और कॉंग्रेस को हराना यानि कॉंग्रेस को नुक्सान पहुंचाना मैं इनकी एक्टिविटी और सिम्टम के बेस पर बोल रहा हूं मैं बोलता हूं अगर वैसी सहाब यह थे तो इंडियन सब कॉंटिनेंट का मुस्लिमों के लिए सबसे इंपोर्टेंट जगह है देवबंद और बरेली जहां से फटवाग एक बरेली संपरदाया है यह आज तक क्यों नहीं यह वहां के मुसल्मानों को क्यों नहीं कुछ बोला आप मुद्दे पर आते हैं ठीक है तो मैदान खु पिम को गाली देना जाइज है शर्मा जी यस और नो देखें बिलकुल पिम को गाली देना जाइज नहीं है अगर मेरे कहने से पहले आप हैप प्रियुदन बनने वाला तो हो बेसिकली क्या है जब तक आप किसी कोश्चन को सुनके उसका सवाल करूंगा ना तो उसके बाद वो करेंगे तो मैं भी कर सकता हो तो आपको यह चीज कोई आसान काम नहीं है या कोई मुश्किल काम नहीं है वहामे भी आता है वह चीज हम भी कर सकते हैं आपकी तरह से आपने बोला भी पी एम को गाली देना ठीक है के नहीं बिल्कुल मर्यादा के अंदर रहके प्राइमिस्टर सबकाओ तो गाली नहीं देना चीज़ लेकिन उसके साथ प्राइमिस्टर का दैट बनता है कि वह इस बात को विध्यान द सब्सक्राइब करते हैं तो राजनिती के अदर अपने निश्चलता है एक तो दूसरा सब्सक्राइब करें अगर क्रेप्षिन होगा तो इसको उजागर करना और दिखाना च्यों एक जिसको एक जहाज प्रणाने का भी एक्स्पीरिंस नहीं था अनी लंबानी को उसको 30,000 को कंटक्ट को दे रिया गया तो इसके ओपर जवाब तो लेंगे हम पिल्कुल लेंगे अगर हम बोलेंगे तो फिर आपको सुनना भी पड़ेगा और बीजेपी कोई सुनना पड़ेगा ने आप ऐसे बो पोचिए एके मिचला साथ फिर मैं उसके बात पूश्चन ये बताईए आम को मैंगो बोलिए चोकीदार और पी-म का कॉंसेट आज की डेट में सिनोनिम से दोनों का मतलब एक है तो ये कैसे हो सकता है सर कि आप ये बोल दो कि पी-म को हमने रही बोला अच्छा अलग अलग आपी संग्या सिंग वादर शुक हो जाएंगे फिर क्या कहेंगे आप बजाक नहीं उडाया मैंने फिर आप कहेंगे क्यों बोल दिया चौकीदार ये हैं देखें मैं भी एक नागरिक हूँ चाहे कोई भी नेता हो ऐसे ऐसी उपमा नहीं देनी चाहिए सर ये मानते उपमा यमक लंकार इसका थोड़ा सा घ्यान ले लिजिए तो आपको पता चलेगा हम लोगों को तो भी वियाद है डॉक्तर जाप वेसी को मुसल्मानों की पार्टी मानते हैं ये सो रोगता है साय। तो करेंगे तिलग जी लेकिन उसके पहले आपने मुझे समय दिया थोढ़ा समय आपके पूजे और राजनीतिक विशलेशन है जरा उनको भी क्योंकि मैं उनका प्रवक्ता नहीं है यह लेकिन बताना चाहूंगा उत्रप्रदेश की राजनीति में थोड़ा सा पढ़ना जलूरी होता और जानना जलूरी होता है इन्होंने बड़ी तेजी से विशलेशन करके बोल अधिस आपने जो नहीं मैं समझेगा कि 26 2017 में 26 नहीं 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 तर प्रवदेश के सारी निकाय चुनाओं में उन्होंने पारिटिसिपेंट किया जिसमें 26 वाड जीते गाजियाबाद के चेर्में के लिए और फिरोदाबाद में रणर रहे हैं आप मिजोरम का एलक्षन एलक्षन नहीं था प्यार का एलक्षन एलक्षन नहीं था वह इते खाहिए भाईच्टिवी के भादिया इंडिया वाइस एक जिम्मेदार चैनल आप आप इसमें चुनावी क्लिश्मेशन कर रहे हैं तो आपने संवादी पार्टी को सही कर रहा हूं अच्छा यह जो है कि एक तीलक जी ठीक है डेमिज होगा समाजबारी पार्टी को डेमिज होगा अगर वो यूपी में स्तमार करते हैं बीजेपी वालों ते पूछ रहा हूं कि आपने का मुसल्मानों की पार्टी में समाजवादी पार्टी को कोई फर्क नहीं पढ़ा जाए क्या मुसल्मानों का वोट है हमारे पास हिंदू हमारे पास हिंदू वोट भी है अच्छा तो यानि आप यह कह रहें ना किचाय हुए जाए आदे आपको कोई टेंशन नहीं है जान रहा हूं सर कोई टेंशन नहीं आपको मैं मानतू रहा हूं सर आप बताएए ना हमेरे 2019 की टेंशन नहीं है अमारे 22 की टेंशन नहीं है नहीं हम आप जान रहा हूं सर नहीं है आप मुद्धे पे आई यह इतना नराज हो गए आपके विचलेशर तो मैं तो तुम्हीं को बताना चाहूं सर दिरेक और यहां सर जिस चीज़ को अब अब्लेका अब्लेका त है है हां मैं तो दूसरी बात बोलना हूं क्या भारत के भारत जैसे गड़ाज के प्रदायन मंत्री को चूड़ी भेजना अच्छी बात है यह भी तो आप बोलिए आप यह भी तो पूछेंगे क्या उत्तर प्रदेश हिंदुस्तान का सबसे बड़ा राज है वहां का मुख मंत्री अपने छेतर में कानून विरस्ता की बिगड़ी हालत को देख नहीं पा रहा है और तिलंगाना और वहां पे जाके वहां पे डिज किसको महलूँ नहीं है? सनविधान के हिसाब से मैं भी फ्री हो, सर कहीं पर जाके जाकर मैं चिला सकता हूं, प्रचार कर सकता हूं दिकत का है योगी के प्रचार करने से आपको प्रशार को आपके प्रिचार करने के यह आपके पर पस करना कि भी ब्यक्ति कहीं भी जाके चुनाव परचार करसकता है उसे को अवरोद नहीं है वह एक चोटे से कूओं है का कोई मेठक नहीं होता जैसे की बता रहे हैं की वह अब योगी जी के अंदर हमारे मुखमंत्री पहले थे नरेंदर भाई मोदी भी गुजरात के मुखमंत्री थे आद देश के परधान मंत्री हैं कहीं नहीं उनके अंदर काविलियत थी और पूरा देश ने उनको स्विकार किया अच्छा अधितनाथ जी भी उनके अंदर भी काविलियत है अक डॉटर को एक जर्नलिस्ट बेचे हैं कि इनके अदर जर्नलिस्ट काविलियत है एक योगी जी काविलियत है कौन सी काभियत है जनता से चुड़ना काभियत है नोट करिए यहां पर सफ़ा साफिरों एक सेटेंड और योगी सबसे बड़े ब्रेंड़ में आपके यह सब दो क mica सकते हैं दो किया यह फिर सफका साथ सफका भी त догें डिया अपर ने का अब कहा रखिये आप मुझे जिन आप आपने कहा आपने कहा चुनाव गड़ते कहा तो फिर धर्म कहा एक सेटेंडे के दिश्णा धर्म कहा फिर धर्म कहा फिर नहीं तो हिंदू-मुसलमान सब चर रहा है गैस बता है तो हिंदू-मुसलमान सब के लिए है यह सब का साथ सब का विकास नहीं तो क्या है हाँ इतना जरूर है कि आज तक आपने हिंदू को तोर-टोर के राजनीती करने की कोशिस किये किसने की है कोंग्रेसियों ने जबाब दीए अब बताएए थाप इनकी पार्टी हिंदू है जब सुबे का मुख्य मंतरी भगवान हनुमान जी को जाती परमानपत रह सकता है तो बिल्कुल यह बात सचा ही है यह अथार्त में जो संजे जी कह रहे ठीक है आप देखे एक मानव मानव जो मुख्य मंतरी है फिर वो संत है उसके बाद वो जाती का परमानपत किसको दे रहा है बगवान अनुमान जी को तो जो तत्थे आज की डेट के अंदर जो विरासत में मिल गए है बीजेपी ने जो इंदू है वो उसी के लिए है आप मान रहे जो संजे सिंग कह रह जाती की उपादी योगी जी ने बताया है प्रभू स्री राम ने अनुमान जी को क्या बोला था सोचिये चुनावी मुद्बे के लिए आप उनका जाती बता रहे है एक सेकंड शर्मा जी मान रहे है आप चुनावी इंदू है ने ने ये परमानपत्र बीजे पी देगी कि जाती कि योगी जी को डिफेंड करिए एक बात समझे आप आपकी उमर और हमारी उमर के अंदर डिफेंस को आप देख लीजिए आप पड़े लिखे आदमी आप पर लिखे आदमी आप पर खड़े हुए है भारते राज्यति के अंदर कभी ऐसा दूर भी आया जो दो इसा दूर क्यों आगया ऐसा को स्टें को अर्थने लग गया कि मैं हिंदू मेरा जुन हुआ है या मेरा सिस्टम यह हिंदू है मुसलमान आप अपना पर राजिक्ता पहलाने का शाहा आप देखे एक हिंदू को एक बारते को पर्मान देने की बिजापी को जूर प्रुष बताईे दो आप पर्माट के पहले फत्वा दा था आप आप नाप पर्माट के जिए पर्माट के अदर पापी जुए है तो आपकी गिर्थी साख आपको प्रिशान कर रही है मैं चलते जलते कुछ बयान लेकिन संजे सिंग अगर इमकाबला धर्म के अधार पर जीट जाएंगे आपसे आप तो बड़े वाले इंदू है नहीं क्यों धर्म का अधार यहां नहीं चला हमारे पर्धान मंत्री जी ने सिर्फ कारे करने का काम किया आपने तो कहा हमारे ने अधार जेश्य चला हमारे पर्धान मंत्री ने सिर्फ का करने अधार इस ने झाल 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 झाल